हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स हम बात करेंगे Environment Performance Index के बारे में। 2022 के इस इंडेक्स को जुलाई मंथ के समय रिलीज किया गया था और हमारे आने वाली जो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है environment performance index. Basically students, ये जो इंडेक्स है Environment Performance Index, ये एक बाई एनुअल इंडेक्स है। दो साल में, दो वर्ष के अंदर इसको एक बार रिलीज किया जाता है और वहाँ पे जो कंट्रीज़ की Environment की परफॉर्मेंस है उसको मेजर किया जाता है और उनको रैंकिंग प्रोवाइड की जाती है। अब ये रिलीज किसके द्वारा किया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इसके अलावा जो येल यूनिवर्सिटी, येल नाम की जो यूनिवर्सिटी है और जो कोलंबिया का जो अर्थ इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड जो सेंटर है, उनके द्वारा इस इंडेक्स को रिलीज किया जाता है। इस इंडेक्स को सबसे पहले 2002 के समय रिलीज किया गया। वहाँ पे इसका जो नेम था Environment सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स था, बट समय के साथ कंट्रीज की Environment की जो परफॉर्मेंस है उसको चेक करना ज़रूरी है, तो इसको रीनेम किया गया, Environment Performance Index इसका नाम रखा गया। और यहाँ पे जो कंट्रीज हैं उनको रैंक किया जाता है। तीन ऐसे ब्रॉड कैटेगरी हैं जिनके ऊपर कंट्रीज की जो परफॉर्मेंस है उसको मेजर किया जाता है। अब वो तीन कौन-कौन सी ब्रॉड कैटेगरी हैं वो हैं इकोसिस्टम का वहाँ पे वाइटलिटी कैसा है, वो जो कंट्री है उसके अंदर इकोसिस्टम की वाइटलिटी कैसी है, वहाँ पे हेल्थ का क्या इम्पैक्ट है, हेल्थ के ऊपर Environment पॉलिसीज़ का क्या इम्पैक्ट है और क्लाइमेट की पॉलिसी कैसी है उस कंट्री की। तो तीन ऐसे इंपॉर्टेंट पिलर हैं, ecosystem vitality, health and climate policy, जिनके ऊपर कंट्रीज़ की जो परफॉर्मेंस है उसको मेजर किया जाता है। 2022 के इस इंडेक्स को येल सेंटर एंड कोलंबिया का जो अर्थ इंस्टीट्यूशन है उनके द्वारा डेवलप किया गया था, उनके द्वारा इसको रिलीज किया गया है। 2022 के इस इंडेक्स में ये news में इस वजह से था कि इंडिया की जो रैंकिंग है 180 रैंक दी गई है। इंडिया को सबसे बॉटम में रखा गया है इस इंडेक्स के अंदर में, और इंडियन गवर्नमेंट ने इस फैक्ट्स को यहाँ पे डिनाई किया है कि यहाँ पे गलत तरीके से जो फैक्ट्स हैं उनको प्रेजेंट करके इंडिया की रैंकिंग सबसे बॉटम में रखी गई है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स 2022 के Environment Performance Index के बारे में, तो 40 ऐसे परफॉर्मेंस इंडिकेटर हैं जिनके ऊपर में 11 इश्यूज रखे गए हैं और वहाँ पे कंट्रीज की जो परफॉर्मेंस है, जो डाटा यहाँ पे ड्राइव किया गया है सर्वेज के थ्रू, उसके अंदर कंट्रीज की परफॉर्मेंस को रखते हुए कंट्रीज को यहाँ पे रैंकिंग दी गई है। फर्स्ट रैंक जिस कंट्री ने अचीव की है वो है डेनमार्क। डेनमार्क ने इस इंडेक्स को टॉप किया है। इसके अलावा Environment Performance Index के द्वारा कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं कि इंडिया के अंदर जो एयर की जो क्वालिटी है वो डिक्लाइनिंग फेज में है, ग्रीन हाउस गैस का जो एमिशन है वो कंटिन्यू यहाँ पे इंक्रीज स्टार्ट हुआ है। इसकी वजह से जो इंडिया की जो Environment के अंदर जो परफॉर्मेंस है वो यहाँ पे डिक्लाइनिंग है। इसके अलावा स्टूडेंट्स Environment Performance Index ने प्रेडिक्ट भी किया है कि 2050 का जब समय होगा, 2050 के समय चार कंट्री हैं, India, China, Russia and USA. इन चार कंट्रीज़ के द्वारा वर्ल्ड के अंदर जितनी भी ग्रीन हाउस गैस का एमिशन होगा, इन चार कंट्रीज़ के द्वारा वो 50% एमिशन इन्हीं चार कंट्रीज़ के द्वारा 2050 के अंदर किया जाएगा। यहाँ पे माना गया है कि इंडिया की जो वन ऑफ द थर्टी जो पॉल्यूटेड सिटी हैं, जिसके अंदर 21 सिटी इंडिया से बिलोंग करती हैं। तो आप देख सकते हो हमारे अर्बन एरिया के अंदर जो पॉल्यूशन की जो सिचुएशन है और एयर क्वालिटी का जो जिस तरीके से डिक्लाइन हुआ है, ये हमारे लिए काफ़ी बड़ा एक कंसर्न है। इसके अलावा स्टूडेंट्स इंडिया और इंडोनेशिया को यहाँ पे टॉप एमिटर के रूप में माना है कि मैरीन जो पॉल्यूशन है, मैरीन जो प्लास्टिक वेस्ट है, वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा रिलीज किया जाता है इंडिया और इंडोनेशिया के द्वारा। तो ये कुछ डाटा थे Environment Performance Index के बारे में। बाई एनुअल ये इंडेक्स है, बाई एनुअल नहीं है, साल में दो बार नहीं है, दो साल में एक बार इसको रिलीज किया जाता है। World Economic Forum, Yale University and इसके अलावा यहाँ पे कोलंबिया का जो सेंटर है। और अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इस इंडेक्स की, इंडिया को जो रैंकिंग दी गई है वो है 180 रैंक, जो आपको याद होनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स हम कैसे ही आपको अपडेट करते रहेंगे जो भी प्रीलिम से रिलेटेड फैक्ट्स हैं। Thank you students, thank you very much.